Maharashtra MBA CET 2024 का जो एडमिट कार्ड है वो आ चुका है। अब आपको पता चल गया कि आपका एग्जाम किस दिन होने जा रहा है, राइट। यहाँ पे 3 दिन में से आपको कोई भी एक दिन मिला होगा, चाहे 9 तारीख, चाहे 10 तारीख या फिर 11 तारीख, ठीक है। एग्जामिनेशन टाइमिंग अलग अलग स्लॉट में ये एग्जाम होता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं, 3 दिन के अंदर ही करना है तो अलग अलग स्लॉट होगा। रिपोर्टिंग time, जो रिपोर्टिंग time लिखा है इसी रिपोर्टिंग time पे आपको एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचना है, ठीक है। आपको जस्ट चेक कर लेना है कि सारी जो चीज़ें वो सही है कि नहीं है, ओके। यहाँ पे आपको एक रीसेंट कलर फोटो यहाँ पे आपको पेस्ट करना है और आप सिग्नेचर अभी से करके रख सकते हो। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में ये सवाल होता है कि यहाँ पे जो फोटो है वो फोटोग्राफ अभी मिल नहीं रहा है, आपका कोई भी रीसेंट, इसलिए यहाँ पे उन्होंने रीसेंट लिखा हुआ है, कोई भी आपका लेटेस्ट जो फोटो होगा, ओके, कलर में, ब्लैक एंड वाइट नहीं, आप इसको पेस्ट करके यहाँ पे आपका साइन कर सकते हो, फाइन। सेकेंड चीज़ है, एग्जाम हॉल में जब आप जाओगे तो आपको आपका जो हॉल टिकट है उसका आपको एक कॉपी लेके जाना पड़ता है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में ये सवाल होता है कि कलर वाला हॉल टिकट का हम प्रिंट आउट लें या फिर ब्लैक एंड वाइट लें, जैसा आपको सही लगे। आइडियली what we recommend, भाई 10 रुपये खर्चे कर लो, अगर प्रिंटर नहीं है आपके पास, कलर का लेके जाओ हॉल टिकट, ठीक है। हॉल टिकट के साथ में आपको एक ओरिजिनल फोटो आईडी प्रूफ लेके जाना होता है, ओरिजिनल हार्ड कॉपी, मोबाइल में आप दिखाओगे नहीं चलेगा। यहाँ पे इन्होंने काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, जैसे कि आपका पैन कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी का कार्ड हो गया, बैंक पासबुक हो गया, ठीक है। इसमें से कोई भी एक आप डॉक्यूमेंट आईडी प्रूफ आप लेके जा सकते हो, ठीक है। ध्यान देना कि राशन कार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, राशन कार्ड नहीं चलता, लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस नहीं चलता, एंड सॉफ्ट कॉपी किसी भी आईडी प्रूफ का यहाँ पे नहीं चलता। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना होता है, पर आपको अभी नहीं करना है, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाओगे तब आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना होगा। एज ऑफ now आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ठीक है। एंड जो स्टूडेंट्स PWD category से हैं उनके लिए एक फॉर्म होता है स्क्राइब डिक्लेरेशन का, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे वो फाइल आपके सामने होगी, आप उसको भर के आपको लेके जाना पड़ता है। और इन केस अगर आपके नाम में कुछ मिस्टेक दिख रहा है, फोटो में मिस्टेक है, एक स्टूडेंट ने मुझे भेजा था उसका हॉल टिकट, उस पर उसका फोटो उल्टा था, ठीक है, तो फोटो में कुछ मिस्टेक है, सिग्नेचर में कुछ मिस्टेक है, डेट ऑफ बर्थ में, जेंडर में, तो आपको क्या करना है, यहाँ से एक अंडरटेकिंग फॉर्म है, ये आपको फिल करना है और वो आपको लेके जाना है। बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है, आप इस पर जैसे क्लिक करोगे आपके सामने इस प्रकार से ये पेज खुलेगा। यहाँ पे आपका आपका फोटोग्राफ चिपका देना है, यहाँ पे आपका नाम, date of birth, application number, roll number, MBA CET exam में आपको यहाँ पे लिखना है, एग्जाम सेंटर का डिटेल्स लिख देना है। ये सारी चीज़ें फिल करके यहाँ पे आपका सिग्नेचर करके, पेरेंट का सिग्नेचर करके आपको सबमिट कर देना है, फाइन। सो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं। और अगर आपके नाम में कोई भी मिस्टेक नहीं है तो आपको ये फॉर्म लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, फाइन। सो इन केस अगर आपके मन में अभी भी कुछ क्वेश्चन होंगे, आप बेझिझक होकर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आपके क्वेश्चन पूछ सकते हो and we will try to help you, fine. So thank you so much and all the best for your exam. Thank you.